प्राचीन मिस्र के पिरामिडों में लाशों को रखने से पहले उन्हें मम्मी में तब्दील किया जाता था और फिर उन्हें मम्मी बना के दफना दिया जाता था। प्राचीन मिस्र और विश्व के अन्य कई देशों के लोग पुनर्जन्म में विश्वास रखते थे और ये मानते थे कि मृत व्यक्ति के शरीर को संभाल कर रखा जाना चाहिए ताकि अगले जन्म में वो उस शरीर को वापस पा सके। इसी सोच की वजह से प्राचीन काल से लोगों ने मम्मी बनाने की प्रक्रिया शुरू कर दी और शुरू हुई ये प्रक्रिया आज तक जारी है। शरीर के कई महत्वपूर्ण हिस्सों को बाहर निकाल दिया जाता था, यहाँ तक कि दिमाग को भी। हालांकि दिल को नहीं निकाला जाता था, क्योंकि प्राचीन मिस्र के लोग ये मानते थे कि उनके दिल को भगवान तोलेंगे एक तराजू में उनके पाप और पुण्य को। इसी वजह से उनको जन्नत मिलेगी या फिर मिलेगा जहन्नुम। What is mummification process? आखिर कैसे बनाया जाता है मम्मी? पहले के समय एक मम्मी बनाने में सितने दिन लगते थे और मम्मी को बनाने के लिए धर्मगुरु और पुरोहित के साथ साथ विशेषज्ञ भी होते थे। मम्मी बनाने की विधि और प्रक्रिया को मम्मीकरण कहा जाता है। पहले मृत शरीर को धोया जाता था और शुद्ध किया जाता था, फिर उसके अंग निकाल दिए जाते थे, लेकिन हृदय यानी दिल को नहीं निकाला जाता था। मिस्रवासियों का मानना था कि हृदय बुद्धि और भावना का केंद्र होता है। फिर मृत शरीर की पूरी नमी को खत्म किया जाता था और ऐसा करने में कई दिन का समय लगता था। जब शरीर की सारी नमी खत्म हो जाती थी तो पूरे मृत शरीर पर दर परत कॉटन या लिनन की पट्टियों से लपेटा जाता था और जब पूरे शरीर पर पट्टियां लपेट ली जाती थी तो शरीर के आकार से मिलते जुलते लकड़ी के ताबूत तैयार किए जाते थे और फिर इन ताबूत को रंग दिया जाता था और यह सब पूरा हो जाता था। तब धर्मगुरु के मत अनुसार इस पर धार्मिक वाक्य आदि लिख दिया जाता था और एक धार्मिक समारोह करके ताबूत को शरीर सहित चबूतरे पर सम्मान के साथ रख दिया जाता था। मम्मी के रूप में शरीर को सुरक्षित रखने की यह पूरी प्रक्रिया काफ़ी महंगी थी, इसीलिए केवल अमीर लोग ही इस प्रक्रिया को अपनाते थे, गरीब लोग रेत में दफना दिए जाते थे। मिस्र के लोग मम्मी बनाने की इस विधि में इतने कुशल थे कि चार हजार साल पहले बनाई गई मम्मी के त्वचा, बाल, पहचानने योग्य निशान जैसी विशेषताएं आज भी मौजूद है। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर देना और साथ में History Men channel को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you for watching.